आज बात करेंगे pattern के बारे में कि pattern क्या होता है और pattern को कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसको हम सीखेंगे adobe Photoshop 2023 के अंदर। फुल डिटेल आपको सिखाने वाला हूं, तो इस वीडियो को ज़रूर एंड तक वॉच करें क्योंकि इसके अंदर एक एक छोटी छोटी चीज़ आप लोग के बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए सीधे स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिएगा और चैनल पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आप इस तरीके की और वीडियोस देखना चाहते हो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि जैसे मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा वैसे ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और आप जल्द से जल्द मेरी वीडियो को वॉच कर पाओगे। तो सीधा बढ़ते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और देखते हैं कि pattern है क्या और हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो, मेरे सामने मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन मौजूद है और यहीं पर मैं आप लोग को दिखाने आया हूँ pattern. इससे पहले हमने सीखा था क्लोन टूल, आपको याद होगा, और इसके अंदर हमें pattern स्टैम्प टूल भी दिया गया है। तो ये अगर आप लोग सेलेक्ट करते हो तो आपके पास यहाँ पर ऊपर जो है प्रॉपर्टीज आ जाती हैं और ये सिंपली एक ब्रश टूल की तरह ही है, लाइक हम स्क्वायर ब्रैकेट से जो है अपना साइज इंक्रीज कर सकते हैं, वही सारी चीज़ें हैं। बट यहाँ पर हमें pattern दिए जाते हैं, ठीक है। लाइक यहाँ पर हमारे पास लाइक ट्रीज के हैं, ग्रास हैं और लास्ट वाटर है, ये तीन हमारे पास अवेलेबल। सो इन तीनों को हम pattern हमारे पास ये तीन अवेलेबल हैं, बट इसके अलावा हम अपने pattern यहाँ पर कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो भी बताऊंगा आपको, और बहुत सारी चीज़ें आपको इसके अंदर सिखाऊंगा कि आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हो। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ से ले लूँ एक न्यू लेयर, लाइक यहाँ पर मैंने क्लिक करके एक न्यू ब्लैंक लेयर लिया और अगर मैं अब यहाँ पर क्रिएट करूँ तो मेरे पास pattern बनता हुआ बन रहा है, ठीक है। ब्रश टूल की तरह आप लोग यहाँ पर इसको लगा सकते हो, लाइक यहाँ पर देख सकते हो आप लोग, मैंने इसका साइज बड़ा करा और ये हमारा लग गया है pattern. सो ठीक है, अब इसको आप फिल के अंदर भी ऐड कर सकते हो। सो यहाँ पर अगर मैं एंडो कर लूँ कंट्रोल जेड से, ठीक है। सो यहाँ पर मैं जाता हूँ एडिट में जाकर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फिल का ऑप्शन है हमारे पास शिफ्ट एफ फाइव। अगर मैं यहाँ पर जाके यहाँ पर pattern पे क्लिक कर दूँ और यहाँ से pattern कोई भी सिलेक्ट कर लेते हैं, लाइक जो आपको लगाना होगा, और यहाँ सिंपली ओके प्रेस करेंगे तो वो आपका pattern यहाँ पर आपके कैनवस के ऊपर लग जाएगा। अब आप इसी चीज़ को अपनी इमेज के अंदर भी अप्लाई कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल एडिट करने जाता हूँ मैं और यहाँ से फिल को क्लिक करता हूँ, ओके प्रेस करता हूँ, तो मेरा यहाँ पर भी यही pattern आ जाएगा। और फिर आप क्या कर सकते हो, सो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर अभी तो कर दिया था, बट मैं आपको एक और दफ़ा करके दिखाता हूँ। लेयर ले ली मैंने एक न्यू ब्लैंक, ठीक है, और यहाँ से क्या एडिट में फिल एंड pattern अप्लाई कर दिया, तो ये हमारी एक न्यू लेयर के ऊपर बन चुका है। अगर मैं जैसे यहाँ से अपना मोड चेंज करता हूँ और यहाँ से ओपेसिटी चेंज करता हूँ तो लाइक ये रिजल्ट कुछ इस तरीके का देगा हमें pattern के ऊपर। तो आप यहाँ से अपना pattern चेक कर चेक कर सकते हो, then आप उसके अलावा यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हो। सो, अगर यहाँ पर कोई वाटर का है तो मेरे पास वैसे पड़े हुए तो हैं वाटर वाले, और फिर मैं ये लगा के चेक करता हूँ कि ये हमें कैसे मिलते हैं pattern, ठीक है। सो मैं इस वाले pattern को डिलीट करता हूँ और यहाँ से डायरेक्टली चले जाता हूँ एडिट के फाइल में, और यहाँ पर इसकी शॉर्ट की आपको पता ही है, ठीक है। सॉरी, सबसे पहले मैं यहाँ से एक न्यू लेयर लूँगा, ठीक है। उसके बाद जाऊँगा एडिट में, फिर फिर जाऊँगा फिल में, और यहाँ से वाटर का pattern सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके ओके प्रेस कर दिया मैंने, ठीक है। यहाँ से मैंने इसकी ओपेसिटी कम कर दी और लाइक this यहाँ पर मैंने ये अप्लाई कर देता हूँ।
अगर आप ओपेसिटी बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो यहाँ से, देन सीरियस, ठीक है। सो यहाँ पर एक pattern अप्लाई हो चुका है, लाइक आप लोग को नजर आ रहा होगा। सो इस तरीके से आप लोग डिफरेंट डिफरेंट patterns जो हैं इसको अप्लाई कर सकते हो। बट बात आती है कि हम अपने pattern कैसे क्रिएट करेंगे और हम उसको कैसे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो बहुत आसान तरीका है। तो सबसे पहले मैं इसको एक डिलीट कर देता हूँ और अपने इस वाले कैनवस पे आता हूँ और लाइक यहाँ पर सबसे पहले मैं एक छोटा सा pattern बना लेता हूँ। फाइल में जाता हूँ, न्यू में जाता हूँ और सबसे पहले एक जो है साइज़ लेंगे अपन और जस्ट साइज़ मैं ले लेता हूँ, छोटा साइज़ ले लेता हूँ बिल्कुल, ठीक है, थर्टी एंड थर्टी, ठीक है। ओरिएंटेशन आप इसकी चेक कर सकते हो, ठीक है, रोटेट के अंदर है, ठीक है, और क्रिएट पे क्लिक कर दिया मैंने, ठीक है। बहुत छोटा सा है मेरे पास, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली यहाँ से सिलेक्शन लेता हूँ एक और इस तरीके की मैं सिलेक्शन बना देता हूँ, ठीक है, और इसमें कलर कर देता हूँ मैं ब्लैक कलर। सो कलर आप कोई सा भी कर दिएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैंने कलर सेलेक्ट करा ब्लैक, और जो चीज़ अब आप सिलेक्शन से क्या कर सकते हो, जो चीज़ आपकी सिलेक्ट हो गई वही चीज़ आपकी एक्टिव है, उसी चीज़ के अंदर आप कुछ भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। कंट्रोल डी प्रेस करा, डी सिलेक्ट कर दिया, एंड उसके बाद दोबारा मैंने सिलेक्शन ली और सिलेक्शन यहाँ पर एक मैंने इस तरीके से बना दी, ठीक है। देन यहाँ से मैंने वापसी लिया ब्रश टूल और यहाँ पर मैंने अप्लाई कर दिया ब्रश टूल से, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, इस पूरे को सिलेक्ट कर लूंगा, कंट्रोल ए प्रेस कर सकते हैं आप लोग। अब इसको सिलेक्ट कर लिया तो आप जाएंगे एडिट के मेन्यू में और यहाँ पर आपको मिलता है डिफाइन pattern का ऑप्शन। यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप अपना नेम दे देंगे, कोई भी वन लिख देता हूँ मैं यहाँ पर सिंपली, ठीक है। अभी समझ में नहीं आ रहा क्या लिखूँ, ठीक है। ओके प्रेस कर दिया मैंने, ये हमारा एक pattern बन चुका है इस तरीके का। लाइक अब मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ से क्लोन स्टैम्प टूल ले लेता हूँ, pattern अपना सेलेक्ट कर लेते हैं। लाइक ये आ गया मेरा pattern और यहाँ से जाता हूँ, एक न्यू लेयर बनाई हुई है मैंने, ठीक है। pattern स्टैम्प टूल लिया हुआ है, एडिट करने जाता हूँ, फिल में जाता हूँ और यहाँ से मैं अपना सेलेक्ट कर लूँगा pattern, ओके प्रेस कर दिया। लाइक इस तरीके से जो है मेरा pattern बन चुका है। अब फॉर एग्जांपल अब आप लोग चाह रहे हो कि भाई मैं pattern इमेज के अंदर से निकालना चाह रहा हूँ, कोई pattern बनाना चाह रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मेरे पास जो है एक ये ग्रास टाइप की जो है ना pattern बनाना चाह रहा हूँ, मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा ग्रास को अपनी, ठीक है, यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। देन उसके अलावा मैं यहाँ पर एडिट करने जाता हूँ और डिफाइन pattern और यहाँ पर अपनी pattern का नेम दे देंगे, टू नेम मैंने दिया यहाँ पर और ओके प्रेस कर दिया। और अब मैं यहाँ पर आता हूँ, सही है, न्यू लेयर बनी हुई है मेरी, एम्प्टी है, खाली है, ठीक है। एडिट करने जाता हूँ, फाइल में जाता हूँ और यहाँ से pattern अपना सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। pattern यहाँ पर मेरा सेलेक्ट है और यहाँ पर ये वाला pattern मैंने सेलेक्ट करके ओके प्रेस कर दिया। सो ये जो आप लोग बीच में जो लाइन देख रहे हो ये ज़रूर आनी थी, क्योंकि मैंने जो सिलेक्ट करा वो मेरी छोटी इमेज थी और जो टारगेट इमेज जो है वो काफ़ी बड़ी है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ से आकर अपना ब्रश यानी कि ये जो है अपनी डिसलेक्ट करता हूँ मैं इसको, और अगर मैं ये बड़ा बना लूँ बॉक्स जो है ये, थोड़ा बड़ा बना लिया मैंने, ठीक है। अब जाता हूँ एडिट के अंदर, define pattern, okay, and image पे आया मैं अपनी, एडिट पे गया, फिल पे गया और देन यहाँ से अपना pattern सेलेक्ट करा, ओके प्रेस करा। सो लाइक अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा pattern अप्लाई हो चुका है हो चुका है। और देन आपको ये समझ में आ गई होगी कि ये जो लाइन आती है किस वजह से आती है, लाइक आपकी वाली इमेज बड़ी थी और ये छोटी थी, तो इस वजह से अगर आप लोग साइज अपना चेंज कर, चेंज कर लेते हो तो देन उसके बाद pattern अप्लाई हो जाता है। सो, ये थी छोटी छोटी चीज़ें pattern की, बट उसके अलावा ये clone tool, clone stamp tool के अंदर मैंने आप लोग को सिखाया है, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर लेयर के अंदर भी बताया था कि आप लोग यहाँ पर pattern अप्लाई कर सकते हो। देन यहाँ से आप न्यू लेयर लेके pattern पे जा सकते हो, यहाँ पर क्लिक करोगे आप लोग और यहाँ पर pattern आपके पास अवेलेबल हैं। यहाँ से आप एंगल चेंज कर सकते हो इन pattern का, और यहाँ से आप लाइक pattern सेलेक्ट कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ से आप patterns लगा सकते हो। लाइक ठीक है, मैंने जो पहले सबसे पहले जो बनाया था मैंने वाला लगा के यहाँ पर ओके कर सकता हूँ, और लाइक स्केल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने दे दिया इतना स्केल, ठीक है, ओके प्रेस कर दिया। तो देन अगर मैं जूम करूँगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये इस तरीके का बन गया है pattern. क्यों इस तरीके का बना है? क्योंकि हमने इसको बहुत छोटा कर दिया। वैसे इसका एक्चुअली में साइज़ कैसा था मैं आपको वो भी दिखाना प्रेफर करूँगा। सो, यहाँ पर अगर मैं pattern करने जाता हूँ और यहाँ से डायरेक्ट लेता हूँ और ओके प्रेस कर देता हूँ, तो अभी आप लोग देखो तो अभी इतना इसके अंदर नहीं हुआ है कि साइज़ की प्रॉब्लम नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि जब हमने पहले जब बनाया तो उसके अंदर हमने इसका स्केल करके बहुत छोटा साइज कर दिया, जिसकी मदद से उसके पिक्सल जो है वो फट गया है, पिक्सल वाज़ेह तौर पर नजर आना शुरू हो गया। सो बस इसी तरीके से आप लोग patterns को जो है वो यूज़ कर सकते हो। अब किसी भी इमेज पे यूज़ कर सकते हो, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। इमेज लाइक हमने ये ले ली एंड देन यहाँ से एक न्यू लेयर ले लेता हूँ और यहाँ से pattern पे चले जाता हूँ। लाइक यहाँ पर pattern पे आ जाने के बाद सिलेक्ट करा मैंने pattern एंड देन सो यहाँ से मैंने इसको इस तरीके से सिलेक्ट कर लिया और ओके प्रेस कर दिया। अब यहाँ से मैं जाता हूँ, ये जो वाइट जो हमारा एरिया आ रहा है, अब इसको मैं हटाने के लिए यहाँ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ लाइक दिस, ठीक है। और देन यहाँ से मैं इसकी ओपेसिटी कम कर सकता हूँ। सो, इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो है अप्लाई कर सकते हो, pattern लगा सकते हो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। सो, मिसाल के तौर पर आप लोगों ने आप लोगों को ऐसा pattern नहीं बनाना, तो आप यहाँ पर जो लाइक मैंने अभी यहाँ पर करा मल्टीप्लाई करा है ना, तो मल्टीप्लाई के बगैर आप लोग इसको क्रिएट कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल मैं अंडू कर लेता हूँ और एक न्यू लेयर बना ली, मेरी सिलेक्शन हुई हुई है और यहाँ से मैं ले लेता हूँ brush tool, black colour apply कर दिया मैंने एक के अंदर, कंट्रोल डी प्रेस करा मैंने, यहाँ से दोबारा लिया सिलेक्शन टूल एंड देन यहाँ पर मैंने एक और बना ली सिलेक्शन एंड यहाँ पर मैंने क्या करा, यहाँ पर कलर मैंने चेंज कर देता हूँ, ठीक है, लाइक कलर में कर देता हूँ चलें थोड़ा इस तरीके से कर दिया मैंने इस बार, ठीक है। अब मैंने इसको इस तरीके से रखा और इस वाली बैकग्राउंड लेयर को मैंने हाइड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब जैसे ही मैं यहाँ से फाइल के अंदर जाऊँगा, सब फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है अपना पूरा कैनवस, ताकि आप पूरा pattern बना सको, ठीक है। तो अब आप जाओगे एडिट के अंदर, फाइंड pattern, एंड यहाँ से अपना pattern का नाम दोगे, ठीक है, ओके प्रेस कर देना। देन अब आप जाओ कोई सी भी इमेज में, ठीक है, लाइक मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। अब ज़रूरी नहीं है कि आप ये इमेज भी देना चाहो, आप किसी भी चीज़ के अंदर दे सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप जाओगे pattern में एंड देन यहाँ से आप pattern सेलेक्ट कर लोगे, तो आप, आप खुद देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा ट्रांसपेरेंट आ चुका है और हम अब इसको ट्रांसपेरेंट के साथ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से आप लोग इसका एंगल वगैरह जो है वो चेंज कर सकते हो और ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। और यहाँ से आप रीसेट कर सकते हो अपनी एंगल वगैरह को, ठीक है। और यहाँ से स्केल कर सकते हो आप लोग, बड़ा छोटा यानी कि यहाँ से ओके करें एंड देन यहाँ से थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर दें, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कि आप इस तरीके से जो है pattern बना सकते हो और अपने किसी भी चीज़ के ऊपर pattern को अप्लाई कर सकते हो इस मेथड से। सो आई होप आप लोग को ये जो tutorial ये समझ में आ गया होगा और आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो इंशाल्लाह आप इससे भी अच्छे अच्छे pattern बना सकते हो। और कैसे आपने यहाँ पर जो है डाउनलोड करना है pattern वो भी आपको बताऊंगा इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस के अंदर। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जो साथ में जो नोटिफिकेशन बेल आ रहा है उसको ऑल पे सिलेक्ट कर लो, क्योंकि जैसी कोई नई वीडियो अपलोड होती है वैसे ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप जल्द से जल्द हमारी वीडियो को वॉच कर पाओगे। तो हो सकता है कि वही वीडियो आ जाए जो आपको देखना पसंद हो, आप देखना चाहते हो, तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और अगर आपको कोई वीडियो की तलाश है तो हमें कमेंट करें, अल्लाह अगर मेरी कैटेगरी की होगी तो मैं ज़रूर बनाऊंगा। सो, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में नया tutorial लेके, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा एंड अल्लाह हाफिज़।